हेलो एवरीवन, हम घटनासार की अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं की वार्षिकी देख रहे हैं। पहला टॉपिक है इसका संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन कॉप 2022। कनाडा के मॉन्ट्रियल में 7 दिसंबर से 19 दिसंबर 2022 तक आयोजित संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन कॉप 15 के समापन पर एक महत्वपूर्ण समझौते पर सहमति बनी है। कहाँ पे हुआ है ये सम्मेलन? कनाडा के मॉन्ट्रियल में, जो इस दशक के अंत तक विश्व में 30 प्रतिशत भूमि 30 प्रतिशत भूमि तटीय क्षेत्रों और अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र के संरक्षण पर लक्षित है। वर्तमान में 17 प्रतिशत भूमि और 8 प्रतिशत समुद्री क्षेत्रों का संरक्षण हो रहा है। इसके अतिरिक्त सम्मेलन के दौरान वार्ताकारों ने मानवीय गतिविधियों के कारण प्रकृति के चिंताजनक विध्वंस पर लगाम कसने के लिए कारगर उपायों पर चर्चा की। सभी सदस्य देशों की द्वारा 19 दिसंबर को पारित किए गए नए फ्रेमवर्क में चार लक्ष्य और तेईस उद्देश्य स्थापित किए गए हैं। समझौता क्या हुआ है? इस समझौते के तहत धरती के 30 प्रतिशत हिस्से, कितने? 30 प्रतिशत हिस्से को 2030 तक संरक्षित क्षेत्र बनाने की बात कही गई है। जैव विविधता से जुड़ी फंडिंग के लिए सार्वजनिक व निजी स्रोतों से हर साल 200 अरब डॉलर जुटाने और 2030 तक विकासशील देशों को करीब तीन करोड़ डॉलर की सालाना संरक्षण मदद दी जाएगी। इतना सब कुछ किया जाएगा, ठीक है। 2025 तक राशि सालाना कम से कम 20 अरब डॉलर बढ़ाने की मांग की गई है। इस धनराशि से वो मानव जनित कारणों से जो लुप्त होने का संकट झेल रहे जीवों की मदद के लिए कुछ कार्य कर सकेंगे। समझौते में संरक्षित क्षेत्रों के मूलवासियों के अधिकार को सुरक्षित रखने की भी बात कही गई है और उन्हें अपनी ज़मीन के रक्षण के लिए के रूप में चिन्हित किया गया है। जैव विविधता के लिए अभियान चला रहे लोगों की यह प्रमुख मांग थी। ये सारी मांग है, ठीक है। समझौते के तेईस लक्ष्यों में पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने वाली खेती की सब्सिडी में कटौती करके अरब डॉलर बचाने की बात हो रही है, अरबों डॉलर बात इसका भी उल्लेख किया, किया गया है। इसके साथ ही कीटनाशकों के खतरों को घटाना और घुसपैठियों घुसपैठिया प्रजातियों से निपटने के भी इस समझौते में शामिल किया गया है। इस समझौते के तहत कुनमिंग मॉन्ट्रियल वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क में भूमि तटीय इलाकों और अंतर्देशीय जल क्षेत्रों के संरक्षण के साथ साथ खाद्य सब्सिडी में 50 प्रतिशत की कमी करने की भी प्रस्ताव रखा गया है। इस समझौते का उद्देश्य भूमि महासागरों और प्रजातियों को प्रदूषण, क्षरण और जलवायु परिवर्तन से बचाना है। वर्ल्ड वाइड फंड डब्ल्यूडब्ल्यूएफ की लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट 2022 के अनुसार निगरानी वाली वन्य जीव आबादी स्तनधारियों, पक्षियों, उभयचरों, सरीसृपों, मछलियों मछलियों की प्रजातियों में 1970 के दशक के बाद 69 प्रतिशत की विनाशकारी गिरावट देखी गई है। भारत ने कनाडा के मॉन्ट्रियल में संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन में जैव विविधता संरक्षण के लिए एक नया और समर्पित कोष बनाने की तत्काल आवश्यकता पर ज़ोर दिया है। भारत ने कहा कि जैव विविधता का संरक्षण जिम्मेदारियों और क्षमताओं पर आधारित होना चाहिए, क्योंकि जलवायु परिवर्तन जैव विविधता को भी प्रभावित करता है। जैव विविधता के संरक्षण के लक्ष्यों को लागू करने का ज़्यादा बोझ विकासशील देशों पर पड़ता है। जैव विविधता योजना भारत को कृषि सब्सिडी पर राहत देती है। जैव विविधता वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क भारत को कृषि सब्सिडी और कीटनाशक के प्रयोग को जारी रखने के मामलों में राहत देता है। भारत की, यह भारत की प्राकृतिक कृषि की प्राथमिकता रही है। भारत की ओर से इसमें कौन शामिल था? पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने। कांगो के प्रतिनिधि ने प्ले, प्लेनरी सेशन में सालाना कोष को 100 अरब तक बढ़ाने की मांग की, लेकिन सम्मेलन के अध्यक्ष चीन के पर्यावरण मंत्री हुआंग रुनकियू ने डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ़ कांगो के विरोध को दरकिनार कर मॉन्ट्रियल में समझौते की घोषणा कर दी। सम्मेलन में कोलंबिया के नेतृत्व और जर्मनी के समर्थन से 23 देशों ने एक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया है, जिसके तहत स्थापित एसेलरेटर पार्टनरशिप के द्वारा सरकारों को समर्थन प्रदान किया जाएगा। क्या है कॉप फिफ्टीन? कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में करीब दो सप्ताह तक चले जैव विविधता सम्मेलन में भारत सहित 196 देशों के करीब बीस हज़ार प्रतिनिधियों ने भाग लिया। ठीक है, इसमें मंत्री, वरिष्ठ अधिकारी, पर्यावरण विशेषज्ञ और संगठनों के पदाधिकारी थे। सम्मेलन में प्रकृति को ही नुकसान, प्रकृति को हो रहे नुकसान नुकसान को रोकने के लिए कार्य योजना बनाने पर विचार हुआ। इस कार्य योजना को 2030 तक पूरा करने के लिए समझौता हुआ। जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, जिसे पार्टियों के सम्मेलन कॉप फिफ्टीन के रूप में जाना जाता है, दिसंबर 2022 को मॉन्ट्रियल, कनाडा में शुरू हुआ। दो सप्ताह तक चलने वाला सम्मेलन मूल रूप से अक्टूबर के कुनमिंग चीन में होना था, लेकिन वहाँ पे कोविड थी, इस वजह से इसको कनाडा में स्थानांतरित कर दिया गया। इस ये कॉप फिफ्टीन का दूसरा हिस्सा है। पहले भाग की मेजबानी चीन ने 2021 को वर्चुअली की थी। दूसरे भाग भाग को फिजिकल मोड में आयोजित किया जाना था, इसलिए इसे कनाडा में किया गया।
जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन एक बहुपक्षीय संधि है, जिसे, जिस पर 1992 में रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान देशों द्वारा हस्ताक्षरित किए गए थे। यह 29 दिसंबर 2023 को लागू हुआ था। एग्जाम में पूछ देता है लागू कब हुआ था, तो 29 दिसंबर दो हज़ार नाइनटीन नाइन्टी थ्री को। इसके तीन उद्देश्य हैं, जैव विविधता संरक्षण, ठीक है, जैव विविधता के घटकों का सतत उपयोग और आनुवंशिक संसाधनों के उपयोग से होने वाले लाभों का उचित और न्याय संगत बंटवारा। नेक्स्ट है, भारत, भारतीय मूल के वराडकर दूसरी बार आयरलैंड के प्रधानमंत्री बने। लियो वराडकर नाम है इनका, लियो वराडकर। कहाँ के? आयरिश प्रधानमंत्री। पार्टी का नाम देख लीजिए, ठीक है, गेल पार्टी। और बाकी इसमें कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, इससे ज़्यादा नहीं पूछता है कहाँ है, कौन है, उनके बारे में पूरी जानकारी है, ठीक है। अगला है अंतर्राष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन 2022 आयोजन कहाँ पे हुआ है? ये ये थाईलैंड के पटाया में हुआ है, थाईलैंड के पटाया शहर में हुआ है। इसकी थीम क्या थी? Family planning plus universal health coverage, innovate, collaborate, accelerate. इस सम्मेलन में भारत ने लीडरशिप इन फैमिली प्लानिंग ये एक अवार्ड जीता है 2022 करके, ठीक है। आ, क्या नाम है अवार्ड का? Leadership in family planning award 2022, परिवार नियोजन नेतृत्व उत्कृष्टता पुरस्कार 2022 जीता है। भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जिसने कंट्री श्रेणी में ये पुरस्कार जीता है। ये पुरस्कार आधुनिक गर्भ निरोधक तरीकों तक पहुँचने को बेहतर बनाने और उन्हें अपनाने के कार्य को सुनिश्चित करने के साथ साथ परिवार नियोजन की अपूर्ण आवश्यकता को महत्वपूर्ण रूप से पूरा करने में भारत की उपलब्धियों को मान्यता देता है। भारत में वर्तमान में पंद्रह से उनचास आयु वर्ग की विवाहित महिलाओं में परिवार नियोजन के लिए संतुष्ट मांग कुल जो जो वर्ष 2015-16 में छाछठ परसेंट थी, अब वो बढ़कर उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस इक्कीस में छिहत्तर परसेंट हो गई है, सेवेंटी सिक्स परसेंट, जिसके लिए, जिससे, जिसने वर्ष दो हज़ार दो हज़ार तीस तक के लिए वैश्विक स्तर पर निर्धारित पचहत्तर के एसडीजी लक्ष्य को पहले ही पार कर लिया है। सेवेंटी फाइव लक्ष्य था, हमने सेवेंटी सिक्स परसेंट कर लिया है, ठीक है। तो ये दो हज़ार पंद्रह सोलह में छाछठ परसेंट थी, ठीक है, और ये दो हज़ार उन्नीस इक्कीस में सेवेंटी सिक्स परसेंट हो गया है। एसडीजी लक्ष्य सेवेंटी फाइव था, उसको हमने क्रॉस कर लिया है, जो कि हमें ट्वेंटी थर्टी में क्रॉस करना था।
नेक्स्ट है हिमालयी याक खाद्य पशु घोषित। ठीक है, भारत में हिमालयी याक को किसने घोषित किया है? एफएसएसएआई ने। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा खाद्य पशु के रूप में इसे मंजूरी दी है हिमालयी याक। भारत में हिमालयी याक अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम कहाँ कहाँ मिलते हैं? अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम में जो ठंडे एरिया हैं, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर में अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। हिमालयी क्षेत्र में उच्च भूमि में रहने वाले एक बहुउद्देशीय बोविड हैं। खाद्य पशु उन्हें माना जाता है जिन्हें मनुष्य द्वारा पाला जाता है और खाद्य उत्पादन या उपभोग के लिए उपयोग किया जाता है। याक को खाद्य पशु के रूप में मंजूरी मिलने के बाद पारंपरिक दूध और मांस उद्योग का हिस्सा बना, बनाकर उच्च ऊंचाई वाले गोजातीय जानवरों की आबादी में गिरावट को रोकने में मदद मिलने की उम्मीद है। याक ग्रामीण खानाबदोशों के लिए बहुआयामी सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक भूमिका निभाना, निभाता है। कृषि गतिविधियों की कमी के कारण पोषण और आजीविका सुरक्षा में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। याक के दूध और दुग्ध उत्पादों जैसे चुरकुम, चुरपी, घी, पनीर के अलावा याक किसान विभिन्न पारंपरिक मांस उत्पादों का उत्पादन करते हैं। याक बेबिनी जनजाति का है। इसमें बाइसन, भैंस, मवेशी भी शामिल हैं। इन्हें पारंपरिक रूप से ट्रांसह्यूमन्स प्रणाली के तहत पाला जाता है, जो असंगठित और कठिनाई से भरा होता है। नेक्स्ट है social programme index 2022। Social progress topic है social progress index 2022। Social progress imperative द्वारा वार्षिक सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स 2022 या सामाजिक प्रगति सूचकांक 2022 जारी किया गया। सूचकांक ने भारत, सूचकांक में भारत ने टीयर फोर देशों में साठ दशमलव एक नौ के स्कोर के साथ कितनी रैंकिंग हासिल हासिल कर ली है? एक सौ दसवीं रैंक प्राप्त की है। टीयर वन देशों यानी उच्च आय वाले देशों में शीर्ष पर कौन है? Norway. Institute for competitiveness and social programme imperative द्वारा बनाए गए राज्यों और जिलों के लिए एसपीआई 2022 प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद को प्रस्तुत किया गया। भारत के राज्यों और जिलों के लिए सामाजिक प्रगति सूचकांक 2022 प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के विवेक देवराय द्वारा 20 दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में जारी किया गया। ठीक है, विवेक देवराय याद रखें, प्रधानमंत्री के जो आर्थिक सलाहकार हैं कहाँ पे? दिल्ली में। भारत में केंद्र शासित प्रदेशों में कौन है? पौंडीचेरी को, पुदुचेरी को व्यक्तिगत स्वतंत्रता और पसंद, आश्रय और पानी तथा स्वच्छता जैसे घटकों में उल्लेखनीय प्रदर्शन के कारण उच्चतम एसपीआई स्कोर मिला है। टीयर टू देशों में स्पेन, ठीक है, टीयर टू देशों में स्पेन है और टीयर थ्री में कौन है? रूस है। टीयर फोर में कौन है? घाना है। टीयर सिक्स में नाइजर, सबसे ऊपर मतलब इनका स्कोर सबसे ख़राब है, ठीक है। इस सूचकांक में 169 देशों के सामाजिक प्रदर्शन को पूरी तरह से और अतिरिक्त 27 देशों को आंशिक रूप से मापने के लिए 12 घटकों और 60 संकेतकों का प्रयोग किया गया है, 60 ठीक। एसपीआई क्या है? सोशल प्रोग्रेस इम्परेटिव 2013 की से एक वार्षिक एसपीआई तैयार कर रहा है। यह हमें यह समझ, समझने में मदद करता है कि दुनिया भर में लोग कैसे रह रहे हैं, कौन पीछे छूट रहा है और प्रगति को कैसे तेज किया जाए। यह पारदर्शी और कार्रवाई योग्य डेटा के साथ दुनिया भर में सामाजिक प्रदर्शन के गैर आर्थिक आयामों पर विशेष रूप से व्यापक और व्यवस्थित रूप से ध्यान केंद्रित करने वाला एकमात्र माप उपकरण है। ये देख लीजिए, रैंकिंग है, ये इंडेक्स जो है, पहले पे नॉर्वे है टीयर टू में, पहले पे स्पेन है, टीयर थ्री में रूस है, टीयर फोर में घाना है और भारत भी है। ठीक है, बस इतना काफ़ी है, ज़्यादा नहीं जानना। दक्षिणी सूडान सबसे नीचे है 169 पे। और फिर उसके बाद दुनिया 2023 में पहली बार सोशल प्रोग्रेस रिसेप्शन की ओर अग्रसर है। ठीक है, और पुदुचेरी इसमें जो जो भारत वाला इसमें पौंडीचेरी जो है वो है सबसे, ये ये वाला देख लीजिए एक सेकेंड। राज्यों और जिलों के लिए 2022 एसपीआई के बारे में यह राष्ट्रीय और उपराष्ट्रीय टीयर पर देश की सोशल प्रोग्रेस को मापने वाला एक उपकरण है, जिसके द्वारा 36 राज्यों 36 राज्यों या फिर केंद्र शासित प्रदेशों और मतलब और 707 जिलों का मूल्यांकन किया गया है। इसमें 49 संकेतक शामिल हैं। सूचना सोशल प्रोग्रेस के तीन आयाम हैं इसमें, बुनियादी मानवीय आवश्यकताओं, भलाई के आधार और अवसर के 12 घटकों के आधार पर राज्यों और जिलों का आकलन करना है। तीन आयाम में भारत के स्कोर, तो मानवीय बुनियादी मानवीय आवश्यकता या पोषण और बुनियादी चिकित्सा देखभाल, जल, स्वच्छता, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। जल है, स्वच्छता है, ये व्यक्तिगत सुरक्षा है, आश्रय है, ठीक है। भारत का स्कोर 73.80 है। फिर कल्याण की नींव है, इसमें भारत का स्कोर बावन है। और ये लिस्ट है, इसमें पहले नंबर पर पौंडीचेरी है, फिर लक्षद्वीप है, फिर टीयर टू में आ जाइए जो हाई सोशल प्रोग्रेस को दिखाते हैं, तो इसमें जम्मू कश्मीर है दसवें पे, पंजाब है, फिर फिर टीयर थ्री में चल जाइए, फिर उसके बाद कर्नाटक है, उत्तराखंड है और कर्नाटक है।
और टीयर फोर में चले जाइए तो ये लोअर मिडिल सोशल प्रोग्रेस है जो हरियाणा और गुजरात को दिखाता है। फिर उसके बाद टीयर फाइव में यूपी का नंबर आता है और उड़ीसा का। टीयर फाइव में यूपी का नंबर आता है, ठीक है। ये दिखाता है लो सोशल प्रोग्रेस को। टीयर सिक्स में असम और बिहार है, झारखंड है, तो ये दिखाता है वेरी लो सोशल प्रोग्रेस को। यहाँ पे और भी ज़्यादा कम सोशल प्रोग्रेस है। नेक्स्ट है जी ट्वेंटी का सत्रहवां शिखर सम्मेलन बाली में संपन्न। विश्व की विकसित एवं उभरती हुई अर्थव्यवस्था के समूह जी ट्वेंटी का सत्रहवां शिखर सम्मेलन इंडोनेशिया के बाली में 2022 नवंबर 2022 में संपन्न हुआ। बाली में नूसा दुआ में संपन्न, कहाँ पर? नूसा दुआ, डायरेक्ट नाम पूछ दिया तो भी याद रखें। संपन्न यह सम्मेलन भारत के लिए इस दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण था कि इस सम्मेलन के समापन पर समूह की अध्यक्षता भारत को सौंपी गई। औपचारिक रूप से कब तक कब तक के लिए? भारत 1 दिसंबर 2022 से इसकी अध्यक्षता संभालेगा, 1 दिसंबर 2022 से। इससे अगले एक वर्ष तक जी जी ट्वेंटी की विभिन्न बैठक भारत के विभिन्न शहरों में होंगी और आगामी जो अठारहवां शिखर सम्मेलन है उसकी मेजबानी दिल्ली करेगा 2023 में। कब? सितंबर 2023 में। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो की मेजबानी में संपन्न सत्रहवें शिखर सम्मेलन में भागीदारी हेतु बाली में उपस्थित नेताओं में भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के अतिरिक्त इतने सारे लोग थे, ठीक है, सबका नाम ज़रूरी नहीं है। जी ट्वेंटी के बीसवें सदस्य यूरोपीय संघ का प्रतिनिधित्व यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष Ursula Ursula von der Leyen व यूरोपीय परिषद के सदस्य चार्ल्स मिशेल ने किया। इसके अतिरिक्त Senegal, Rwanda, Spain, Singapore, Netherland के प्रधानमंत्री आदि वगैरह भी इसमें उपस्थित है। बाली के शिखर सम्मेलन ऐसे समय पर आयोजित हुआ आयोजित किया गया जब कोरोना महामारी से विश्व पूरी तरह से उबर नहीं पाया और उसके बाद रू, रूस और यूक्रेन का युद्ध हो गया, फिर उससे आर्थिक मंदी हो गई, फिर उससे खाद्य और ऊर्जा संकट वगैरह भी हो गया, ठीक है। ये सब इससे विश्व जूझ रहा है और यही इस, इसका मुद्दा भी रहा। इसकी थीम क्या है? तो recover together recover stronger, recover together recover stronger, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। सम्मेलन में एक सत्र को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने विश्व में आसन्न खाद्य संकट पर चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि आज की खाद्य की कमी कल के खाद्य संकट का कारण बनेगी। इसके लिए दोनों की सप्लाई चेन को मजबूत बनाने का आह्वान किया गया है। रूस से ऊर्जा की खरीद को भारत को लेकर भारत पर दबाव बना रहे देशों को जवाब में में प्रधानमंत्री ने कहा कि विश्व की सबसे तेज़ी से बढ़ रही अर्थव्यवस्था भारत की ऊर्जा सुरक्षा पूरी दुनिया के विकास के लिए महत्वपूर्ण है। रूस यूक्रेन युद्ध को समाप्त करने के लिए वहां संघर्ष विराम करने तथा डिप्लोमेसी के रास्ते अपनाने की अपील की। रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर टकराव की स्थिति इस शिखर सम्मेलन में बनी रही। ऐसे में भारत व अन्य सहयोगी देशों के मध्यस्थता से बाली घोषणा पत्र दो नवंबर, सोलह नवंबर को जारी हुआ। अंततः भारत द्वारा कही गई बातों को ही महत्व प्रदान करते हुए वर्तमान संकट के शांतिपूर्ण समाधान के लिए कूटनीति एवं वार्ता के रास्ते को ही महत्वपूर्ण बताते हुए घोषणा पत्र में कहा गया कि परमाणु हथियारों के प्रयोग को की धमकी, प्रयोगों, प्रयोग की धमकी को स्वीकार नहीं किया जा सकता। यूक्रेन पर रूस के हमले को लेकर जी ट्वेंटी की ओर से सर्वसम्मत निंदा प्रस्ताव सम्मेलन में पारित नहीं किया जा सका। तथा घोषणा पत्र में यही कहा गया कि संकट के, संगठन के अधिकांश सदस्यों ने रूस पर हमले की निंदा की है। ठीक है, बाकी कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, पता ही है सबको यूक्रेन संकट और उस, उसके बाद जो भी उससे दिक्कतें हुई विश्व को। उसके बाद है आसियान की चालीसवीं और इकतालीसवीं शिखर बैठक। तो कहाँ पे हुआ है? कंबोडिया की राजधानी नोमपेन में। कब हुआ है? नवंबर 2022 को। महामारी फैलने के बाद से दक्षिण पूर्व एशिया के 10 आसियान देशों के नेताओं के बीच ये पहली प्रत्यक्ष बैठक थी। कंबोडियाई प्रधानमंत्री हुन सेन ने हिस्सा लेने वाले देशों के नेताओं से वर्तमान चुनौतियों का समाधान करने के लिए मिलकर काम करने और आसियान समझौते भाग्य वाले समुदाय के निर्माण को बढ़ाने का प्रयास करने का आह्वान किया है। इसके साथ ही सत्रहवें पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन, सत्रहवें पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन तथा आसियान प्लस थ्री सम्मेलन का आयोजन हुआ। आसियान शिखर सम्मेलन सामान्यतः ये दो हर साल दो बार क्रमशः पहली छमाही और दूसरी छमाही में आयोजित किया जाता है। इस वर्ष का आसियान शिखर सम्मेलन भी महामारी के प्रभाव के कारण एक साथ आयोजित किया गया। सम्मेलन में हुन सेन ने स्वागत भाषण देते हुए कहा कि वर्ष 2022 आसियान की स्थापना पचपन इसके वर्षगांठ पूरे हो चुके हैं। अंतः सर आसियान एकजुटता को मजबूत करने, आसियान की भूमिका को बेहतर ढंग से निभाने और क्षेत्रीय समृद्धि और स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए आसियान देश सामूहिक सहयोग की भावना को कायम रखते हुए महामारी के बाद आर्थिक सुरक्षा, क्षेत्रीय सुरक्षा, जलवायु परिवर्तन आदि मुद्दों पर बहुपक्षीय वार्ता शिखर सम्मेलन में सदस्य देशों द्वारा की गई। आसियान के घूर्णन अध्यक्ष के रूप में कंबोडिया ने इस शिखर सम्मेलन के लिए आसियान चुनौतियों का संयुक्त समाधान थीम निर्धारित की। तो इसकी थीम क्या है? आसियान चुनौतियों का संयुक्त समाधान। वर्ष 2023 में आसियान कहाँ पे होगा इसका सम्मेलन? इंडोनेशिया में होगा। इस सम्मेलन से के इतर उन्नीसवां आसियान भारत स्मारक शिखर सम्मेलन और सत्रहवें पूर्वी एशियाई शिखर सम्मेलनों का आयोजन किया गया था। तो इसमें कौन कौन लोग शामिल हुए? एक तो उपराष्ट्रपति धनखड़ जी थे और विदेश मंत्री एस जयशंकर। ये लोग कंबोडिया गए। ठीक है, उसके बाद है भारत आसियान आसियान भारत संबंधों की तीसवीं वर्षगांठ थी, जिसे आसियान भारत मैत्री वर्ष के रूप में जाना गया, माना, मनाया जा रहा है। भारत और आसियान ने हिंद प्रशांत क्षेत्र में शांति, स्थिरता, समुद्री सुरक्षा और तथा नौवहन स्वतंत्रता के महत्व को बल दिया। एक संयुक्त वक्तव्य में दोनों पक्षों ने समुद्री कानून पर संयुक्त राष्ट्र संधि जैसे अंतर्राष्ट्रीय नियमों के अंतर्गत विवादों के शांतिपूर्ण समाधान की प्रतिबद्धता दोहराई। और 2023 को बोल दिया गया मिलेट बर्ड्स बर्ड्स, ठीक है मिलेट ईयर, अंतर्राष्ट्रीय मोटे अनाज वर्ष, ठीक है। कॉप 27 शिखर सम्मेलन 2022 तो 2022 संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यूएनएफसीसीसी के दलों का सम्मेलन, जिसे आमतौर पर कॉप ट्वेंटी सेवन के रूप में जाना जाता है। कॉप को लेके कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि कॉप का मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़। तो पार्टी का, किसी भी पार्टी का कॉन्फ्रेंस हो सकता है। आप अपने दोस्तों के साथ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, कोई पार्टी कर रहे हैं, आप उसको नंबर देते जाइए, बस इतना ही है, ठीक है। तो फिर ये कहाँ पे हुआ है? मिस्र के, मिस्र में शर्म अल शेख में। कॉप ट्वेंटी सेवन की अध्यक्षता मिस्र के विदेश मंत्री किसने की? सामेह शौकरी, सामेह शौकरी। और 1992 के में पहले संयुक्त राष्ट्र जलवायु समझौते के बाद यह सम, यह सम्मेलन प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता रहा है। तो कब होता है, कब कब होता है? प्रतिवर्ष होता है। इसका उपयोग सरकारों द्वारा वैश्विक तापमान वृद्धि को सीमित करने और जलवायु परिवर्तन से जुड़े प्रभाव के प्रभावों के अनुकूल होने के लिए नीतियों पर सहमत होने के लिए किया जाता है। इस सम्मेलन में अमेरिकी राष्ट्रपति, बहुत सारे लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। भारत की तरफ से भूपेंद्र यादव गए थे, मतलब जो प्रतिनिधित्व कर रहे थे। और यह सम्मेलन मूलतः 18 नवंबर को ही समाप्त होना था, किंतु नुकसान एवं क्षति कोष के मुद्दे पर विकसित देशों को सहमत करने के लिए इसे दो दिन आगे बढ़ाना पड़ा।
किस पे मुद्दा क्या था? नुकसान व क्षति कोष। एक कोष की बात, फंड की बात की गई है। वैश्विक तापमान वृद्धि को पूर्व औद्योगिक युग के तुलना में 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड सेल्सियस तक सीमित रखने के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए वर्ष नवंबर 2021 में ग्लासगो में संपन्न कॉप 26 में की गई प्रतिबद्धताओं की दिशा में विचार विमर्श के अतिरिक्त पर्यावरण सुरक्षा सुधार के लिए विकसित देशों द्वारा विकासशील देशों के लिए प्रतिबद्ध राशि की चर्चा मतलब इस दिशा में चर्चा के लिए मुद्दे शामिल थे। चर्चा की बात हो रही है, ठीक है। कोपेनहेगन में 2015 में संपन्न हुए में हुए कॉप 15 में इसके लिए 100 अरब डॉलर की निधि बनाने पर निर्णय लिया गया था तथा 2020 से यह राशि जल विकासशील देशों को प्रतिवर्ष हस्तांतरित की जानी थी, किंतु विकास विकसित देशों द्वारा ऐसे करने में विफल रहे। ये छोटी मोटी राशि तो है नहीं, देना आसान नहीं है, नहीं दिया कुल मिला के। ग्लोबल वार्मिंग से निपटने के लिए ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी लाना, किसकी बात हो रही है? ग्रीन हाउस गैसों की, या उसकी रोकथाम करना इस एक महत्वपूर्ण उपाय है। इसके लिए जीवाश्म ईंधन यानी कि कोयला पेट्रोलियम उत्पाद के स्थान पर प्रौद्योगिकियों के उपयोग प्रयोग के लिए क्लाइमेट फंडिंग का मुद्दा छाया रहा। ठीक है, मुद्दे की बात हो रही है कि क्या, किस बात में बारे में बात हो रही है। इस दिशा में सम्मेलन में एक महत्वपूर्ण प्रगति loss and damage fund, loss and damage fund के गठन के लिए विकसित देशों की सहमति रही। ठीक है, विकसित देश मान गए। इस सहमति के लिए ही सम्मेलन को दो दिन आगे बढ़ाना पड़ा। नुकसान एवं क्षति कोष के तहत धनी देश जलवायु परिवर्तन के कारण आने वाली आपदाओं से भविष्य में निर्धन देशों को होने वाले नुकसान की भरपाई के लिए सहमत हुए हैं। लॉस एंड डैमेज के लिए बनने वाले फंड के स्वरूप पर कोई निर्णय कॉप ट्वेंटी सेवन में नहीं हो सका। यह भी तय नहीं हुआ कि इस फंड में कौन सा धनी देश कितना योगदान देगा। और फिर इसमें यूएनएफसीसीसी की जो अगली वाली बैठक होने वाली है यानी कॉप ट्वेंटी एट, वो दुबई में होगी। कहाँ पे? दुबई में। कब? नवंबर दिसंबर 2023। ठीक है, अगले साल, सॉरी इस साल दुबई में होनी है। नेक्स्ट है अनुकूलन गैप रिपोर्ट 2022। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा यूएनईपी द्वारा अनुकूलन गैप रिपोर्ट 2022, मुझे लगता है ये मेरे, मुझे ऐसा लगता है कि ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि यूएनईपी की रिपोर्ट है, जा, जारी की गई। शीर्षक क्या था? बहुत कम बहुत धीमा जलवायु अनुकूलन विफलता दुनिया को जोखिम में डालती है। बहुत कम बहुत धीमा जलवायु अनुकूलन विफलता दुनिया को जोखिम में डालती है। Too little too slow climate adaptation failure puts world at risk.
यूनेप की इस रिपोर्ट के अनुसार जलवायु परिवर्तन के प्रभावों से बढ़ते जोखिमों के अनुकूल होने के लिए अनुकूलन योजना, वित्त पोषण और कार्यान्वयन में वैश्विक प्रयास दुनिया भर के कमज़ोर समुदायों को तैयार करने के लिए पर्याप्त नहीं है। यह रिपोर्ट तेईस तत्वों में, एक सेकेंड, यह रिपोर्ट तीन तत्वों में अनुकूलन प्रक्रिया की वैश्विक स्थिति और प्रगति पर एक अद्यतन प्रदान करती है। योजना, वित्त और कार्यान्वयन, तीन तत्व बोले गए हैं ना, तो वो हो जाएगा एक योजना है, एक वित्त पोषण और दूसरा कार्यान्वयन। यह संस्करण अनुकूलन की प्रभावशीलता पर भी धीम पर भी ध्यान केंद्रित करता है और अनुकूलन शमन सह लाभों पर विचार करता है। 2022 की रिपोर्ट में पाया गया कि यूएनएफसीसीसी से के कम से कम चौरासी परसेंट दलों के पास अनुकूलन योजनाएँ, रणनीतियाँ, नीतियाँ और कानून हैं। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष में पाँच परसेंट की वृद्धि हुई है। दस में से आठ से अधिक देशों में कम से कम एक राष्ट्रीय अनुकूलन योजना उपकरण है जो सुधार कर रहा है और अधिक समावेशी हो रहा है। दुनिया वर्तमान में 1850 से 1900 के पूर्व औद्योगिक युग में प्राप्त औसत तापमान की तुलना में औसत वैश्विक तापमान में 2.8 डिग्री सेल्सियस वृद्धि की दिशा में अग्रसर है। हम कहाँ 1.5 तक रोकने वाले थे और ये कहाँ 2.8 की तरफ जा रहे हैं। शोधकर्ताओं के अनुसार यदि ग्लोबल वार्मिंग 2 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर हुई तो यह विनाशकारी जलवायु संकट का कारण बन सकता है। नेक्स्ट टॉपिक है 15 नवंबर 2022 को वैश्विक जनसंख्या 8 अरब के पार। ये भी डेट याद रख लें, 15 नवंबर 2022, नवंबर 2022 15, ठीक है, को विश्व की कुल जनसंख्या 8 अरब का बिंदु पार कर गई। संयुक्त राष्ट्र संघ के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग की एक रिपोर्ट के अनुसार विश्व की कुल जनसंख्या 7 से 8 अरब होने में 12 वर्ष लगे। 8 से 9 अरब तक पहुंचने में लगभग 15 वर्ष लगेंगे। इस प्रकार 2037 में वैश्विक जनसंख्या कब कितनी हो जाएगी? तो दो हज़ार सैंतीस में कितनी हो जाएगी? 9 अरब। सैंतीस मतलब दो हज़ार टू ज़ीरो थ्री सेवन, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या दिवस के अवसर पर जारी एक रिपोर्ट में बताया गया है कि विश्व की 50% से अधिक जनसंख्या केवल 7 देशों में रह रही है। एक तो अपना भारत है, चीन है ही, फिर अमेरिका है, इंडोनेशिया है, पाकिस्तान है, नाइजीरिया है, ब्राज़ील है। 2030 तक पृथ्वी पर कुल जनसंख्या 8.5 अरब तथा 2050 तक कितनी हो जाएगी? 9.7 अरब।
वर्ष 2080 के दशक में यह अपने सर्वोच्च बिंदु 10 अरब के स्तर पर पहुंचेगी, जिसके पश्चात वर्ष 2021 सॉरी 2021 नहीं, इक्कीस सौ वर्ष जो होगा तक स्थिर रहने के बाद इसमें गिरावट आना प्रारंभ होगा। रिपोर्ट के अनुसार 2023 में भारत की जनसंख्या चीन की जनसंख्या से अधिक हो जाएगी। मुबारक हो, इस साल हम लोग चीन को पीछे करने वाले हैं। संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग की वर्ष 2022 की वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट्स शीर्षक से जारी द्वितीय द्विवार्षिक रिपोर्ट में बताया गया है कि 2050 तक विश्व जनसंख्या में होने वाली वृद्धि में 50 प्रतिशत वृद्धि आठ देशों में होगी, जिसमें से भारत हमेशा रहेगा। कॉन्गो, मिस्र, Ethiopia, Nigeria, Pakistan, Philippines, Tanzania, ये बाकी देश हैं। रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में विश्व की दो तिहाई जनसंख्या ऐसे देशों में रहती है जहां प्रजनन दर 2.1 या उससे कम है। प्रजनन दर को इस स्तर पर आ जाने से जनसंख्या स्थिर बनी रहती है। प्रजनन दर में आ रही इन गिरावट के चलते सब सहारा अफ्रीका, लैटिन अमेरिका, एशिया के कुछ भागों में कुल जनसंख्या में कार्यशील जनसंख्या का भाग बढ़ रहा है। कार्यशील जनसंख्या कौन सी होती है? जो 25 से चौंसठ वाली होती है, 25 से चौंसठ। आयु संरचना में इस परिवर्तन के चलते आर्थिक वृद्धि में तेजी तथा प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि के लाभ, जिन्हें डेमोग्राफिक डिविडेंड कहा जाता है, प्राप्त होने लगे हैं। इसके साथ ही पैंसठ वर्ष से अधिक आयु की जनसंख्या का कुल जनसंख्या में भाग, जो 2022 में 10 परसेंट था, बढ़कर 2050 में 16 प्रतिशत होने का अनुमान है। मतलब कि और दो दो हज़ार पचास में जब आ, हम सिक्सटी फाइव प्लस वालों की जो उनका प्रतिशत है वो सोलह प्रतिशत हो जाएगा। जनसंख्या रिपोर्ट के अनुसार दो हज़ार वर्ष 2050 तक विश्व की औसत आयु 77.2 वर्ष रहने का अनुमान है, जो 2021 में इकहत्तर वर्ष थी। मतलब लोगों की आयु बढ़ रही है, औसत आयु, ठीक है। सिप्री की दुनिया की सौ शीर्ष रक्षा कंपनियों की सूची। भारत सरकार के स्वामित्व वाली दो रक्षा कंपनियों एच ठीक है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एच और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बीईएल को Stockholm International Peace Research Institute यानी सिप्री द्वारा दुनिया की सौ शीर्ष रक्षा कंपनियों की सूची में शामिल किया गया है। एक है एचएएल और दूसरी है बीईएल, ठीक है।
सिपरी द्वारा पंद्रह सॉरी, पाँच दिसंबर 2022 को जारी इस रिपोर्ट में हथियारों की बिक्री में एचएएल को 3.3 बिलियन डॉलर के साथ बयालीसवां स्थान और 2021 में 1.8 बिलियन डॉलर की बिक्री के साथ एचएएल को 63वां स्थान दिया गया है, रखा गया था। एचएएल भारतीय वायुसेना के लिए LCA Tejas S U thirty M K I जैसे लड़ाकू विमान एल सी एच प्रचंड जैसे हेलीकॉप्टर, याद कर लीजिए ये हेलीकॉप्टर हैं, ट्रेनर विमान, परिवहन विमान आदि का निर्माता है। ठीक है, प्रचंड है, पूछ देगा प्रचंड क्या है। ठीक है, बी एस सशस्त्र बलों के लिए उन्नत इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण बनाती है। पहले पिछले साल एच एल और बी एल के अलावा भारतीय आयुध कारखानों को शीर्ष सौ रक्षा कंपनियों में शामिल किया गया था। तो ये भाई साहब अलग हो गए हैं, ये नहीं है। दुनिया के शीर्ष सौ रक्षा कंपनियों की कुल हथियारों की बिक्री 2021 में पाँच सौ बानवे बिलियन डॉलर थी, जो 2020 की तुलना में उन हथियारों की बिक्री में 1.9 प्रतिशत की वृद्धि दर्शाती है। दुनिया की शीर्ष सौ रक्षा कंपनियों में अमेरिका की 40 हैं। ठीक है, ये जानना बहुत ज़रूरी है, आम इंसान को भी जानना बहुत ज़रूरी है कि रक्षा कंपनियां किसके पास ज़्यादा हैं, कौन ज़्यादा हथियार बना रहा है। शीर्ष पाँच कंपनियों में सभी अमेरिकी हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। शीर्ष सौ कंपनियों में चीन की आठ कंपनियां हैं। रिपोर्ट के अनुसार अमेरिकी प्रति कंपनियों की कुल हथियारों की बिक्री में इक्यावन परसेंट, चीन की अट्ठारह प्रतिशत और ब्रिटेन की 6.8 प्रतिशत, फ्रांस की हिस्सेदारी 4.9 प्रतिशत है। तो सबसे ज़्यादा पैसा कौन कमा रहा है, सबसे ज़्यादा हथियार कौन बांट रहा है? अमेरिका, फिर चीन। भारत सऊदी अरेबिया के बाद हथियारों का दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा आयातक है। वो बेच रहे हैं, हम खरीद रहे हैं। तो सऊदी अरब, फिर उसके बाद हम सबसे ज़्यादा खरीद रहे हैं। और अमेरिका तथा चीन के बाद रक्षा पर दुनिया का तीसरा सबसे अधिक खर्च करने वाला देश भी, तो हम तीसरे नंबर पे हैं जो रक्षा पर सबसे ज़्यादा खर्च कर रहे हैं। एर्टन कैपिटल की दुनिया में सबसे मजबूत पासपोर्ट इंडेक्स 2022। एर्टन कैपिटल द्वारा दिसंबर 2022 में दुनिया के सबसे मजबूत और सबसे कमज़ोर पासपोर्ट वाले देशों की सूची प्रकाशित की गई है। पासपोर्ट एक देश की सरकार द्वारा अपने नागरिकों को जारी किया गया एक यात्रा दस्तावेज है जो अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के उद्देश्य से धारक की पहचान और राष्ट्रीयता की पुष्टि करता है। दुनिया के सबसे मजबूत पासपोर्ट सूची में भारत कहाँ पे है? 87 पे है। भारत कहाँ पे है? 87 नंबर पे है।
और यूएई कहाँ पे है? फ़र्स्ट पे है। अच्छा इनके वैसे तो एक और जो आता है पासपोर्ट इंडेक्स हेनली का शायद है तो वो जापान को हमेशा इस पर फ़र्स्ट पे रखता है और एटन का कैपिटल ने यूएई को रखा है। इसमें टोटल 193 देश हैं, ठीक है, और यूएई के पास दुनिया का सबसे मज़बूत पासपोर्ट है। इस पासपोर्ट के धारक कितने हैं? 180 देशों में वीज़ा मुक्त या वीज़ा ऑन अराइवल यात्रा कर सकते हैं। यूएई के बाद इस रैंकिंग में शीर्ष दो, दस में से नौ यूरोपीय देशों द्वारा जारी पासपोर्ट हैं। सबसे कमज़ोर अफ़गानिस्तान का है, सीरिया का है, इराक का है, पाकिस्तान का है। ठीक है, गूगल की ईयर इन सर्च रिपोर्ट 2022 किसको माना है? आईपीएल को, भारत में। ठीक है, इसमें उन विषयों पर प्रकाश डाला गया है जिन्होंने सबसे अधिक रुचि उत्पन्न करने की ओर उत्पन्न की और इस वर्ष वेबसाइट पर सबसे अधिक बार खोजा गया। विभिन्न देशों के लिए वार्षिक आधार पर प्रकाशित होने वाली सूची के अनुसार पिछले साल से भारत के सर्च ट्रेंड में उल्लेखनीय बदलाव आया है। भारत में आईपीएल देश में सबसे अधिक खोजा जाने वाला खेल आयोजन था। कोविन एक वेब सरकारी वेबसाइट पोर्टल है जो कोविड 19 वैक्सीन पंजीकरण और अपॉइंटमेंट शेड्यूल को सुव्यवस्थित करता है और डिजिटल वैक्सीन वैक्सीन प्रमाण पत्र जारी करता है। दूसरे स्थान पर रहा ये। फीफा कप जो हुआ था उसमें कतर, जो कतर में नवंबर दिसंबर 2022 को आयोजित किया गया था। भारत में खोजे जा, खोजने, खोजों में रुझान वाले विषयों में तीसरे स्थान पर रहा। ठीक है, स्थान मतलब क्रम नहीं पूछता है, बस पहला बहुत हो सकता है तो पूछ ले सकता है और कुछ नहीं। ठीक है, बीबीसी द्वारा जारी सौ सौ सबसे प्रभावशाली महिलाओं की सूची। बीबीसी का है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, ये वाला टॉपिक। ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ने दिसंबर 2022 के पहले सप्ताह में दुनिया की 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं की सूची प्रकाशित की, जिसमें राजनीति, विज्ञान, खेल, मनोरंजन और साहित्य जैसे कई क्षेत्रों की महिलाएँ शामिल हैं। बीबीसी की 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं की सूची में चार भारतीय महिलाओं को स्थान मिला है। एक तो प्रियंका चोपड़ा जोनास हो गई, फिर लेखिका गीतांजलि हो गई, और फिर इंजीनियर और अंतरिक्ष यात्री सिरिसा बंदला हो गई हैं, और सामाजिक कार्यकर्ता स्नेहा जवाले स्नेहा जवाले।
ठीक है? अन्य में बहुत सारे लोग हैं इम्पोर्टेंट नहीं है। Network readiness index network readiness index 2022 की रिपोर्ट के अनुसार भारत ने अपनी रैंक में छः स्थानों का सुधार कर इकसठवां स्थान प्राप्त किया है। अमेरिका स्थित गैर सरकार गैर लाभकारी संस्था पोर्टलन्स इंस्टीट्यूट इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, तब भी किसने भारत में इसके सुधार रैंकिंग दिखाई गई है, तब भी। द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट में भारत की प्रशंसा की गई और कहा गया है कि भारत के पास अपनी आय के स्तर को देखते हुए उम्मीद से कहीं अधिक अधिक नेटवर्क तत्परता है। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स रिपोर्ट अलग अलग चार क्षेत्रों, प्रौद्योगिकी, लोग, शासन और प्रभाव में 58 वेरिएबल पर प्रदर्शन के आधार पर विश्व की 131 अर्थव्यवस्थाओं के नेटवर्क रेडीनेस परिदृश्य की माप करते, करता है। एक रीडिंग खुद कर लें, इसमें कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। बस ये देख लें कि इसमें इसमें फ़र्स्ट पे कौन है, सेकंड पे कौन है, अमेरिका है फ़र्स्ट पे, सिंगापुर सेकंड पे है, और लास्ट में कौन है, युगांडा, रवांडा, जाम्बिया, युगांडा, ठीक है, युगांडा। जलवायु परिवर्तन सूचकांक, परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। नवंबर 2022 को German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा जलवायु परिवर्तन परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में 59 देशों में भारत को दो स्थान का सुधार करते हुए आठवां स्थान प्राप्त हुआ है। आठवां स्थान, ठीक है। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन और ऊर्जा उपयोग श्रेणियों में भारत को उच्च रेटिंग दी गई है। वहीं जलवायु नीति और नवीकरणीय ऊर्जा श्रेणियों में इसने मध्यम रेटिंग अर्जित की है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जलवायु राजनीति में पारदर्शिता को सक्षम करने का एक साधन है। C C P I fifty nine देशों और यूरोपीय संघ के जलवायु प्रदर्शन की सूच, की तुलना करने के लिए एक मानकीकृत ढांचे का उपयोग करता है, जो वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का 92 परसेंट से अधिक के लिए जिम्मेदार है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 जिसे तीन पर्यावरण गैर सरकारी संगठनों द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तीनों का नाम देख लें। एक तो है जर्मन वॉच, दूसरा है न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क की रैंकिंग। इस बात पर आधारित है कि देश 2030 तक अपने उत्सर्जन को आधा करने के लिए क्या प्रयास कर रहे हैं।
रिपोर्ट में पहले तीन स्थानों के लिए रैंक किसी भी देश को नहीं मिली है, क्योंकि किसी भी देश ने समग्र रूप से उच्च रैंकिंग प्राप्त करने के लिए सभी सूचकांक श्रेणियों में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है। सीसीपीआई 2023 में डेनमार्क को चौथे सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग प्रदान की गई है, भारत का आठवां। चीन जो ग्रीन हाउस गैसों का सबसे बड़ा उत्सर्जक है, इस साल की सीसीपीआई की रैंकिंग में तेरह स्थान गिरकर इक्यावनवे और अमेरिका की रैंकिंग बावन है। जो सबसे बुरा प्रदर्शन करने वाले देश हैं, उसमें फिफ्टी नाइनवे पे हैं रूस और यहाँ पे सिक्सटी थ्री पे हैं ईरान। जलवायु प्रदर्शन परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में देशों का आकलन चार श्रेणियों में चौदह संकेतकों के प्रत्येक देश के प्रदर्शन का आकलन करता है, जो इस प्रकार हैं। जीएचजी उत्सर्जन, नवीकरणीय ऊर्जा ऊर्जा उपयोग, जलवायु नीति। रिपोर्ट में भारत को विश्व की शीर्ष फाइव देशों में तथा जी ट्वेंटी देशों में सर्वोच्च स्थान सूचकांक मिला है। भारत अपने 2030 उत्सर्जन लक्ष्यों को पूरा करने के रास्ते पर है, जो दो डिग्री सेल्सियस से नीचे के परिदृश्य के अनुकूल है। हालाँकि नवीकरणीय ऊर्जा मार्ग 2030 लक्ष्य के लिए ट्रैक पर नहीं है। पिछले जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक के बाद से भारत ने अपने राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान को अपडेट किया है और 2070 के लिए नेट शून्य उत्सर्जन लक्ष्य की भी घोषणा की है। 2070 तक कितना करना है? नेट शून्य। नेट शून्य का अर्थ क्या है? वातावरण में डाली गई ग्रीन हाउस गैसों और बाहर निकाली गई ग्रीन हाउस गैसों के बीच संतुलन प्राप्त करना है। रिपोर्ट में आगे कहा गया है कि भारत उन नौ देशों में शामिल है जो वैश्विक कोयला उत्पादन के 90 प्रतिशत के लिए जिम्मेदार हैं। मतलब जितना भी विश्व में कोयला उत्पादन होता है उसमें 90 परसेंट के लिए हम जिम्मेदार हैं। यह 2030 तक अपने तेल और गैस उत्पादन को 5 प्रतिशत से अधिक बढ़ाने की योजना बना रहा है, जो 1.5 डिग्री सेल्सियस के लक्ष्य से मेल नहीं खाता है।